आज हम बात करेंगे अगर आपने जुलाई 2024 से सैसन में इग्नू में एडिमिसन लिया है तो आपको लास्ट डेट से पहले पांच जरूरी काम करने होंगे अगर आप इसको टाइम से कर लेते हैं तो आपका जो कोर्स है जो डिगरी है वो टाइम पर कम्पलीट हो जाएगा तो इसके बारे में डीटेल में जानकारी प्राप्त करने के लिए वीडियो को पूरा देखिए और इगनुस रेलेटेड सभी अप्टेट और नोटिपिकेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बैल नोटिपिकेशन को ओन कर लिजे तकि सभी अप्टेट आपको मिलते रहे सबसे पहले इगनु में आपको एडिमिसन इस वाले वेबसाइड से लेना होता है अगर आपका एडिमिसन कंफर्म हो चुका है तो इस वाले वेबसाइड को अब आप भूल जाएए अब आपका सभी काम इस वाले वेबसाइड से होगा जिसका नाम है स्टूडेंट पूटल पर आने के बाद यहाँ पर आपको Ignu का अकाउंट एक क्रियेट करना होगा, यह जो अकाउंट यहाँ पर आप क्रियेट करते हैं, यह सिर्फ एडमिसन के लिए होता है, इडमिसन कन्फर्म हो गया, इस वाले पोडल को अब आप भूल जाए है, अब आपका सभी काम इस वाले portal से होगा, यहाँ पर आने के बाद आपको new registration पर क्लिक करना होगा और यहाँ पर आपको एक नया password वगेरा set करना होता है, यहाँ पर student registration form आ जाता है, यहाँ पर आपको अपना basic सा details डालने के बाद खुद को register करना होता है, और जब आपका account बन जाता है, तो इस तरीक subject का क्या नाम है, वो आपको पूरा यहाँ पर इस तरीके से देखने को मिल जाएगा, साथी में यहाँ पर services पर click करेंगे, तो ignorance related जितने भी services है, वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे, एक single click में यहाँ से आप अपना icard भी download कर सकते हैं, और ignorance जो आपका register address है, दूसरा काम आपको क्या करना है कि आपको ABC ID create करना होगा, जिसका पूरा full form है academic bank of credit से, यह वाला आपको account create करना होगा, और इस account को बनाने के बाद आपको IGNU के account के साथ link करना होगा, और यह सभी काम आप कैसे कर सकते हैं, तो उसके लिए आप यह वीडियो देख सकते हैं, मा वीडियो का link मैंने नीचे दे रखा, इसको आप देख सकते हैं, और अपना ABC ID बनाने के बाद जो आपका ABC ID card रहता है, वो भी download कर सकते हैं, उसके बाद आपको क्या करना है, जब आपका ABC ID बन जाता है, तो UGC के तरफ से एक update आया है, जिसमें यह बताया गया कि अब आपक लिंक मैंने नीचे दे रा, इसको आप देख सकते हैं, जिसमें की मैंने पूरा detail में बता रखा है कि DEB ID क्या है, यह क्यों बनाना होता है, और कैसे आप बना सकते हैं, वो भी बता रखा है, तो वीडियो का link मैने नीचे दे रखा, उसको आप देख सकते हैं, तो ध्यान र लिया है जैसे कि BCA, MCA, MBA, MCOM या फिर कोई दूसरा semester based program है या फिर कोई 6 महने के certificate course में admission लिया है जैसे कि CLIS, CDM और इसके लाबा और भी बहुत से program है तो अभी आपको क्या करना है कि first semester आपको exam देना होगा और examination fees जो है वो submit हो रहे है आपके December में exam होने वाले है जिन्होंने भी जुलाई 2024 में semester based program में admission लिया है या फिर 6 महने के certificate course में admission लिया है तो आपको first semester का exam और certificate course का exam December में देना होगा और इसके लिए exam fees submit हो रहे है अगर आप 15 October के सामके 6 बज़े तक exam fees को submit करते है तो आपका कोई भी late fees बगएर नहीं लगेगा जितना निरधारित फीस है वहीं लगेगा तो आपको last date से पहले December session का exam देने के लिए exam fees इस वाले website से submit करना होगा इस वाले website साप exam fees कैसे submit करेंगे उसके लिए वीडियो का link मैंने नीचे देर खा उसको आप देख सकते हैं और इगनु में ये भी रहता है कि आप जितने भी subject का exam देना चाहते है पहले आपक 6 मेंनिका certificate का course है तो आपके लिए एगनु ने assignment का question paper भी website पर update कर दिया है 2024-25 session का तो यहां से आप assignment का question paper download कर सकते हैं और आप अपना assignment बना करके last date से पहले submit कर सकते हैं assignment जमा करने की last date है अभी 30 September 2024 से लेकिन इसको extend किया जाएगा और आपको 31 October तक assignment submit करने का मौका दिया अगर आपको assignment का answer नहीं मिल रहा है तो इस WhatsApp नमर पर आप हमारे team से contact कर सकते हैं और assignment का answer PDF format में कम दामों में खरीद सकते हैं यह जो WhatsApp नमर है नीचे description box में मैंने दे रखा है तो अगर आपने जुलाई 2024 session में admission लिया है तो बस यही 5 जरूरी काम आपको करने होंगे अगर आप इनको time से करते हैं तो आपका course भी इगनु में time से ही complete हो जाएगा इस वीडियो में इतना ही वीडियो पसंद आया है तो like किजिए share किजिए और इगनुस related सभी update instantly पाने के लिए आप हमारे telegram channel को भी join कर सकते हैं link मैंने नीचे दे रखा है साथ आपका कोई सवाल है तो comment box में बता सकते है